आज हर राम भक्त के हिर्दे में प्रसंता है गर्व है और संतोस के भाव हैं आखिर भारत को इसी दिन की तो प्रतिक्सा थी भाव विभोर कर देने वाली इस दिन की प्रतिक्सा में लगभग पांच सताब्दि बतीत हो गई आज आत्मा प्रफुलित है इस बात से कि मंदिर वही बना है जहां बनाने का संकल्प लिया था प्रवु राम लडा के भव्य दिव्य और नब्य धामे बजार बिराजने की आप सभी को कोटी कोटी बधाई पांच सो वर्सों के लंबे अंतराल के उप्रांथ आज के इस चर्चिर्प्रतिक्सित मौके पर अंतर मन में भावने कुछ ऐसी है क्योंने ब्यक्त करने के लिए सब्द नहीं मिल लाए है मन भावुक है भाविबोर है भावविवल है निश्चित रूप से आप सब भी ऐसा मैसूस कर रहे होंगे आज इस एतियासिक और त्यंत पावन अस्वर पर भारत का हर नगर हर ग्राम अयोध्याधाम है हर मार्ग सिर्राम जनभूमि की ओर आ रहा है हर मन में राम नाम है हर आँख हरस और संतोस के आंसू से भीगा है हर जिवा राम राम जप रही है रोम रोम में राम रमे है पुरा राष्ट राम में है ऐसा लगता है हम त्रेता युग में आ गए है आज रगु नंदन रागो राम लला हमारे हिर्दे के भावों से भरे संकल्प सुरूप सिंगहासन पर विराज रहे है आज हर राम भक्त के हिर्दे में प्रसंता है गर्व है और संतोस के भाव है आखिर भारत को इसी दिन की तो प्रतिक्सा थी भाव विभोर कर देने वाली इस दिन की प्रतिक्सा में लगभग पांच सताब्दि बतीत हो गई दर्जनों पीडियां अधूरी कामला लिए इस धराधाम से साकेत धाम में लीन हो गई किन्तो प्रतिक्सा और संगर्स का करम सतत जारी रहा सिराम जन्भू में संभवता विश्व में पहला ऐसा नूठा प्रकंडर होगा जिसमें किसी राष्ट के बहुत संक्यक समाज ने अपने ही देश में अपने अराध्य की जनमस्तली पर मंदिर निर्मान के ले इतने वर्सों तक और इतने अस्तरों पर लड़ाई लड़ी हो संतों, सन्यासियों, पुजारियों, नागाओं, निहंगों, बुद्धी जीवियों, राजनेताओं, जन्जातियों सहीद समाज के हर वर्ग ने जाति पाती, विचार दर्सन, उपासना पद्दति से उपर उठकर के राम काज के लिए स्वयम को सर्ग किया अंततह वसुप आउसर आ ही गया जब कोटी कोटी आस्तावानों के त्याग और तब को पूरता प्राप्त हो रही है आज आत्मा परफुलित है, इस बाद से कि मंदिर वही बना है जहां बनाने का संकल्प लिया था संकल्प और साधना की सिद्धि के लिए हमारी प्रतिक्सा की इस समाप्ति के लिए और संकल्प की पूरता के लिए आधनिये प्रधान मंत्री से नरेंद्र मोदी जी का हिरदे से आभार और अभिनंदन माने प्रधान मंत्री जी 2014 मैं आपके आगमन के साथ ही भारतिय जन्मानस कह उठा था कि मोरे जिय भरोस दिड़ सोई मिलही राम सगुन सुब होई अभी गर्वग्रे में बैदिक विधी स्विधान से रामलला के बाल विग्रह के प्राण प्रतिष्टा को हम सब सब साक्सी बने हैं और लौकिक छवी है हमारे प्रभु की बिलकुल वेसे ही जैसे तुलसी दास जी ने कहा कि नवा कंज लोचन कंज मुख कर कंज पद कंजारुनम धन्य है वसिल्पी जिसने हमारे मन में बसे राम की स्चवी को मूर्त रूप प्रदान किया है बिचारों और भावनाओं की बिहलता के बीच मुझे पूजय संतों और अपनी गुरु परंपरा का पुर्णे स्मरण हो रहा है आज उनकी आत्मा को असीन संतों सरानंद के अन्भूति हो रही होगी जिन परंपराओं की पीडियां सिराम जन्भू में अपनी आहुती दे चुकी है उनकी पावन इस मिर्तियों को मैं यहां पर कोटी कोटी नमन करता हूँ सिराम जन्भू में महायग्यन केवल सनातनास्ता और विस्वास की परिक्सा का काल रहा बलके संपूर्ण भारत को एकात्मता के सूत्र में बांधने के लिए राष्ट की सामिक चेतना जागनन के धे में भी सफल सिद्धु हुआ है सदियों के बाद भारत में हो रहे इस चिर्प्रिक्सित नौबिवान को देख अयोध्या समेत पूरा भारत का वर्तमान आनंदित हो उठा है भाग्यवान है हमारी पीड़ी जो इस राम काज के साक्सी बन रहे है और उससे भी बड़भागी हैं वो जिनोंने सर्वस्व इस राम काज के लिए समर्पित किया है और करते चले जा रहे है जिस अयोध्या को आउनी की अमरावती और धर्ती का वेकुंड कहा गया वो सद्यों तक अब सिप्त थी उपेक्सित रही सुन्योजित क्रिस्कार जेलती रही अपनी ही भूमी पर सनातनास्ता पद्दलिद होती रही चोटिल होती रही किंतुराम का जीवन हमें सैयम की सिख्सा देता है और भारती समाज ने सैयम बनाई रखा लेकिन हर एक दिन के साथ ही हमारा संकल्प और भी दिड़ होता गया और आज देखिए पुरी दुनिया अयोध्या के वैभाव को निभार रही है हर कोई अयोध्या आने को अतुर है आज अयोध्या में त्रिता युगीन वैभा उतर आया है दिख रहा है यह धर्मनगरी बिश्व की सांस्कृतिक राजधानी के रूप में प्रतिष्ठित हो रही है पुरा विश्व दिब्ब्य और भब्य योध्या का साकसाथ कार कर रहा है आज जी सुन्योची त्यम्ती ब्रकति से योध्या पुरी का विकास हो रहा है वा प्रधान मंत्री जी के दिड़ संकल्प इच्छा सक्ते और दूर दृस्ता के बिना संभो नहीं था कुछ वर से पहले एक कल्पना से परे था कि अयोध्या में एरपोर्ट होगा यहां के नगर के भीतर चार लेन की सड़के होंगी सर्यूजी में कुरूच चलेंगे अयोध्या की खोई गर्मा वापस आएगी लेकिन मित्रों डवल इंजन की सरकार के प्रियास से आज आप सब के सयोग से सब साकार हुआ है सांस्कृतिक अयोध्या आयुस्मान अयोध्या स्वच्छ अयोध्या सक्सम अयोध्या सुरम्य अयोध्या सुगम्य अयोध्या दिव्य अयोध्या और भव्य योध्या की रूपे पुन्डधार के लिए हजारों करोड रुपे वर्तमान में यहां पर भौतिक विकास के लिए लग रहे हैं राम जी की पेड़ी, नया घाट, गुपतार घाट, ब्रम्म कुंड, भरत कुंड, सूरज कुंड, विभिन कुंडों के काया कल्प, संग्रक्षन, संचालन, रखरखाओं के कार्य हो रहे हैं रामेण परंपरा की कल्चर में पिंक राई जा रही है राम बंगमन पत पर रामेण वीथिका का निर्मान हो रहा है नई अयोध्या में पुरातन संस्कृति और सब्वेता को संग्रक्षन तो होई रहा है भौश्यकी जरुपतों को देखते हुए आधनिक पैमाने के अंसार सभी नगरिये सुपधाएं भी विक्सित हो रही है इस मोक्सदाइनी नगरि को आधनिये प्रधान मंत्री जी के पेणा से अब सॉलर सीटी के रूप में भी विक्सित किया जा रहा है पूरी अयोध्या में विश्व के सनातन आस्तावानों संतों प्रेटकों सोधार्तियों जिग्यास्यों के प्रमुक केंद्र के रूप में इसे बनाने की और इसे अग्रसर किया जा रहा है यह एक नगर या तीर्थवर का विकास नहीं है यह उस विश्वास की विजय है जिसे सत्य में वो जैते की रुप में भारत के राजचिन्द मेंगिकार किया गया है यह लोक आस्ता और जन विश्वास का विजय है भारत के गौरव की पुनरप्रतिष्टा है अयोध्या का दिब्यदि पौत्सों नए भारत की सांस्कृतिक पहचान बन रहा है और स्री राम लिश्वास की पौनरप्रतिष्टा का समारो भारत की सांस्कृतिक अंतरात्मा को समरस की एक अविव्यक्ति सिद्ध कर रहा है स्री राम जन्भूई मंदिर की अस्तापना भारत के सांस्कृतिक पुनर जागनन का अध्यात्मिक अनुस्थान है यह राष्ट मंदिर है निसंदे सिर्राम लिला विग्रह की प्रांट प्रतिष्था राष्टि ये गौरव का एक एथ्यासिक अउसर है निश्चिंत रहिए प्रवराम की किरपा से अब कोई अयोध्या की परिकर्मा कुएं बाधा नहीं बन पाएगा अयोध्या की गलियों में अब गोलियों की गड़गडा हट नहीं होगी करफ्यू नहीं लगेगा अब इतों यहां दिपोट्सो रामोट्सो और यहां की गलियों में इसी राम नाम संकृतन से यहां की गलियां गुझाए मान होंगी क्योंकि अवद पुरी का मैं राम लिला का बिराजना राम राज्य की स्थापना की उद्गोशना भी है राम राज्य बैठे तिर लोका हरसित भये गये सब सोका रामराज्य भेदभाव रहित समरत समाज का दियोतक है और हमारे सस्री प्रधान मंत्री जी की नीतियों बिचारों और योजनाओं का अधार है भव्य दिब्य राम जन्भूई मंदिर के स्वपन को साकार रूप देने में योगदान देरने वाले सभी वास्तुविदों, अभियंताओं, सिल्पियों और सिर्राम जन्भूमी तीर्थ छेतर न्यास के सभी पदादिकारियों को हिर्दै से धन्यबाद, पुना आप सभी को राम लला के बिराजने की इस एथियासिक पूने घड़ी की बधाई आदरिये प्रधान मंत्री जी, आदरिये सरसंग चालक जी, माने राज्यपाल महोदिया और आप सभी महानुभाओं का में एक बार फिर से हिर्दै से स्वागत और विनंदन करते वे हम सब जो संकल्प पुरोजों ने लिया था उसकी सिद्ध की भी सभी को बधाई देते वे प्रवु के चर्णों में एक बार पुना नमन करते वे पुरे प्रदेश और देश्वास्यों को आज की स्रामत्सो के उसर पर कोटी कोटी बधाई और अमिनंदन देते वे अपनी बाणी को बिराम देता हूँ जजे सिताराम